हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल में। ये हिंदुस्तान टाइम्स का एक आर्टिकल है जिसमें जो AKTU के एग्जामिनेशन हो रहे हैं ऑफलाइन मोड में, उसका स्टूडेंट लगातार विरोध कर रहे हैं। यह जो पूरा इंग्लिश में, मैं आपको इसका पूरा हिंदी रूपांतरण बता रही, इसमें यही लिखा हुआ है कि AKTU में 28 दिसंबर से जो ऑफलाइन मोड में परीक्षाएं प्रस्तावित हैं, तो जो स्टूडेंट है वो लगातार मांग कर रहे हैं। जो हमारे राज्यपाल है माननीय आनंदीबेन पटेल जी और माननीय योगी नाथ योगी आदित्यनाथ जी जो, जो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं, कि स्टूडेंट्स के जो ऑफलाइन एग्जामिनेशन को जो है वो कैंसिल किया जाए और एग्जामिनेशन को ऑनलाइन मोड में जो है वो कंडक्ट करा जाए। लगातार ये बोला जा रहा है क्योंकि कई University जो है वो ऑनलाइन मोड में एग्जामिनेशन करवा रही है, ओपन बुक सिस्टम से एग्जामिनेशन करवा रही है, लेकिन AKTU में एग्जामिनेशन जो है ऑफलाइन मोड में हो रहा है। इसी को देखते हुए ये सारी बातें जो हैं वो हमारे AKTU के जो चांसलर हैं प्रोफेसर विनीत कुमार कंसल जी और जो एजुकेशन सेक्रेटरी है उन तक भी बात पहुंची। तो जब उनसे कांटेक्ट किया गया, जो हिंदुस्तान टाइम्स के जो भी है उन लोगों ने कांटेक्ट किया, तो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर लिखा है when contacted situation, तो कहा AKTU vice chancellor professor Vineet Kansal said the university was keeping a watch on the situation. Give the given the present situation, examination will be held offline and student must prepare for it. इसमें लिखा गया है कि AKTU वाइस चांसलर जी ने बोला है कि हम सिचुएशन को देख रहे हैं, चूंकि यूपी में ओमिक्रॉन का अभी एक भी केस नहीं आया है। हाँ, ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ रहे हैं इंडिया में, लेकिन यूपी में केस नहीं आया है, तो सिचुएशन को देखा जा रहा है। लेकिन इस समय की जो सिचुएशन वो ये कह रही है कि AKTU के सभी स्टूडेंट को ऑफलाइन मोड में एग्जामिनेशन देना होगा, इसलिए वो अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करें। मोर देन 2 लाख कैंडिडेट जो है वो दिसंबर में एग्जामिनेशन देंगे। और यही बात जो हमारे technical Education Secretary हैं आलोक कुमार जी, उन्होंने भी बोला है कि हम सिचुएशन को देख रहे हैं एंड इंस्टेड ऑनलाइन कैंपेन की बजाय स्टूडेंट जो है वो अपनी स्टडी पे कंसंट्रेट करे। तो सिचुएशन यही कह रही है कि AKTU स्टूडेंट के जो एग्जामिनेशन है वो ऑफलाइन मोड में ही होंगे। डेट शीट आ चुकी है और उसके बाद सेंटर लिस्ट भी आ चुकी है, तो स्टूडेंट ऑफलाइन मोड में ही एग्जामिनेशन देंगे। तो उसी तरह से अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करिए, ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, आज 10 दिसंबर है, 15-16 दिन बचे हैं जो भी हैं, तो वहाँ पर अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करने में ही आपका फ़ायदा है। इधर उधर के चक्कर में आप अपने टाइम को ज़्यादा नुकसान करेंगे। तब भी स्टूडेंट लगे हुए हैं, सिचुएशन को देखा जा रहा है। तो AKTU विद्यार्थियों के लिए यही अपडेट थी कि आप लोगों के ऑफलाइन एग्जामिनेशन को लेकर के टेक्निकल सेक्रेटरी और AKTU वाइस चांसलर जी की ये राय थी। तो this is the latest update. For more update keep watching, subscribe the channel, press bell icon. Thank you very much.